नमस्कार, Prabhasakshi के शंख ध्वनि कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कार्तिक पूर्णिमा और देव दीपावली की, जब स्नान से लेकर दान पुण्य का होता है विशेष महत्व। कार्तिक मास को पड़ने वाली पूर्णिमा को अत्यंत पवित्र माना गया है। विशेष रूप से उत्तर भारत में इस दिन गंगा स्नान का महत्व बेहद अधिक होता है। हिंदू धर्म में वैसे तो लोग हर पूर्णिमा और एकादशी पर गंगा जैसी पवित्र नदी या अन्य नदी में स्नान करते हैं, मगर कार्तिक पूर्णिमा के मौके पर गंगा स्नान का खास महत्व होता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही सिख धर्म में गुरुपूरब मनाई जाती है, क्योंकि इसी दिन गुरुनानक देव का जन्म भी हुआ था। इस दिन को देव दीपावली भी कहा जाता है, जो कार्तिक मास का अंतिम दिन होता है। इस दिन की खासियत है कि इस दिन सिर्फ आम लोग ही नहीं बल्कि देवता भी दीप जलाकर दिवाली मनाते हैं, इसीलिए इस दिन को देव दीपावली कहा जाता है। इस वर्ष देव दीपावली 27 नवंबर को मनाई जा रही है। देव दीपावली को लेकर हिंदू धर्म में कई मान्यताएं हैं। ऐसी मान्यता है कि इस दिन स्वर्गलोक से देवी देवता धरती लोक पर पधारते हैं, इसलिए इस दिन को उत्सव की तरह मनाया जाता है। हिंदू धर्म में देव दीपावली या कार्तिक पूर्णिमा को बेहद शुभ दिन माना जाता है। इस दिन भक्त पवित्र नदियों में स्नान कर दान पुण्य करते हैं। इस दिन दीपदान करने का विशेष महत्व बताया गया है। काशी और गंगा घाट पर दीपदान करने का विशेष महत्व भी बताया गया है। ऐसे करें देव दीपावली पर पूजा। देव दीपावली के दिन सुबह उठकर स्नान करना चाहिए। इस दिन कोशिश करें कि नदी में स्नान किया जाए। अगर ऐसा ना कर सकें तो नहाने के पानी में ही गंगा जल डालकर स्नान जरूर करें। इसके बाद साफ कपड़े पहनें और सूर्य देवता को अर्घ दें। इस दिन भगवान गणेश, शिव जी, विष्णु जी की पूजा करनी चाहिए। इस पूजा में हल्दी, कुमकुम, चंदन, अक्षत, सुपारी, मौली, जनेऊ, दूर्वा, पुष्प, फल और नैवेद्य भगवान को अर्पित करना चाहिए। इसके बाद धूप जलाकर आरती करनी चाहिए। देव दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए भी विशेष उपाय किए जा सकते हैं। इस दिन जो भक्त माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं उस पर माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद हमेशा बना रहता है। कार्तिक पूर्णिमा की रात में चंद्रोदय के बाद कार्तिक स्वामी की छह माताओं का पूजा करना चाहिए, जिन्हें तपस्विनी कृतिका कहा जाता है। इनका पूजन करने से घर में अन्न, धन, वैभव, ऐश्वर्य आता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा भी करनी चाहिए। ऐसा करने से पुण्य मिलता है। इस दिन घर के मुख्य द्वार पर तोरण लगाना चाहिए। इसके साथ ही रंगोली भी बनानी चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में विराजती हैं। घर के मुख्य द्वार पर दीपक जलाना भी शुभ माना जाता है। इस दिन जातकों को दीपदान करना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। दीपदान करने के साथ ही घर के आंगन में और तुलसी पर भी दीप जलाना चाहिए। वहीं कार्तिक पूर्णिमा के दिन स्नान करने के बाद दान पुण्य का भी विशेष महत्व होता है। इस दिन इन कार्यों को ना करें। कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर पर कोई गरीब, जरूरतमंद या असहाय व्यक्ति आए तो उसे खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा के दिन किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। बुजुर्गों से कटु वचन नहीं बोलने चाहिए। इस दिन मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज का सेवन भी नहीं करना चाहिए। आज के लिए इतना ही। अगले शंख ध्वनि के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।